नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे WELDING पोजीशन के बारे में। WELDING करते समय हम किस किस पोजीशन पर WELDING करते हैं। ये मेनली चार पोजीशन होती हैं। अगर हम बात करें flat position, horizontal position, vertical position और ओवरहेड पोजीशन। तो यहाँ पर अगर हम बात करें, अक्सर इंटरव्यू में भी पूछ लिया जाता है कि जो 1G है उसका क्या मतलब होता है। तो यहाँ पर जी का मतलब है ग्रूव। जब हम प्लेट, जिस प्लेट को हमें वेल्ड करना है, अगर वहाँ पर ग्रूव बना दिया जाए तो वो ग्रूव वेल्ड हम करते हैं। अगर 1G लिखा हुआ है उसका मतलब होगा कि उसका वो फ्लैट पोजीशन है, और 2G का मतलब होगा वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन है, 3G का मतलब होगा वर्टिकल पोजीशन है, 4G का मतलब होगा ओवरहेड पोजीशन है। अब ज़रूरत के अनुसार ग्रूव बनाए जाते हैं। ग्रूव अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। जैसे अगर आप यहाँ पर देखें, ये सिंगल वी ग्रूव बना हुआ है, डबल वी ग्रूव भी हो सकता है, सिंगल you groove हो सकता है, डबल you groove हो सकता है, सिंगल बेवल हो सकता है, डबल बेवल हो सकता है। तो अलग-अलग ग्रूव बनाए जा सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ सिर्फ ध्यान ये रखना है, अगर 1G है तो हमारी जो प्लेट की पोजीशन होगी वो फ्लैट पोजीशन होगी, 2G है तो प्लेट की पोजीशन हॉरिजॉन्टल होगी, 3G है तो प्लेट की पोजीशन वर्टिकल होगी, 4G है तो ओवरहेड पोजीशन होगी। अब one one, one by one देखते हैं कि इन पोजीशंस का मतलब क्या होता है। सबसे पहले बात करते हैं फ्लैट पोजीशन की। अब फ्लैट पोजीशन में अगर हम बात करें, इसमें जो वर्कपीस जिसे हमें वेल्ड करना है उसे फ्लैट रखा जाता है एक प्रकार से, और इसमें जो एक्सिस ऑफ वेल्ड होता है वो अगर हम देखें वो इसमें हॉरिजॉन्टल होता है। अगर आप देखें यहाँ से यहाँ तक, वो अलग से WELDING टेक्निक होती है कि हमें इसमें राइट वर्ड WELDING करनी है कि लेफ्ट वर्ड WELDING करनी है, वो हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे। उसके बाद इसमें जो इम्पोर्टेंट बात ध्यान देने की है, जब भी फ्लैट पोजीशन में WELDING की जाती है तो जो WELDING ऑपरेटर होता है वो उसका जो सिर होता है, उसका जो हेड होता है वो फ्लैट पोजीशन के बिल्कुल ऊपर होता है, जैसा आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं। और जो सरफेस जिसे हमें वेल्ड करना है वो हमारा ऊपर की तरफ रहता है, वो अपर साइड पर होता है। और इस प्रकार की जो फ्लैट पोजीशन होती है इसमें जो मोल्टन जो पूल होता है, जो शेप होती है या जो मेटल का जो मोल्टन पूल है उसको बड़ी आसानी के साथ मेंटेन भी किया जा सकता है, उसको कंट्रोल भी कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट पोजीशन है वो है हॉरिजॉन्टल पोजीशन। अब हॉरिजॉन्टल पोजीशन को किससे इंडिकेट किया जाता है? 2G से।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिन दो प्लेट्स या वर्क पीस को हमें वेल्ड करना है उनको किस प्रकार से रखा गया है। और यहाँ पर देखें जो वर्क पीस है वो एक दूसरे के ऊपर रेस्ट करते हैं। फ्लैट पोजीशन में ऐसा नहीं था, उसमें दोनों जो वर्क पीस हैं वो बिल्कुल, अगर हम बात करें बिल्कुल फ्लैट हैं, दोनों अलग-अलग जगह पर रेस्ट करते हैं। लेकिन इस केस में जो एक वर्क पीस है वो दूसरे वर्क, जो ऊपर वाला जो वर्क पीस है वो नीचे वाले वर्क पीस पर रेस्ट करता है और इसमें भी वी ग्रूव बना हुआ है। और इसमें जो एक्सिस होता है WELDING का वो भी हॉरिजॉन्टल होता है, वो हम यहाँ से इस तरफ भी जा सकते हैं, इस तरफ से इस तरफ भी आ सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि हम राइट वर्ड WELDING कर रहे हैं कि लेफ्ट वर्ड WELDING कर रहे हैं, वो उस पर डिपेंड करता है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल पोजीशन में किस प्रकार से वेल्ड किया गया है, ये वेल्ड बीड बन गया है दोनों वर्क पीस के बीच में। तो इसमें अगर हम देखें कि ये जो WELDING होती है तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि इस प्रकार से इस WELDING को किया जाता है। और इस टाइप की जो WELDING है इसमें जो मोल्टन मेटल होता है WELDING के दौरान वो अपने वेट के कारण नीचे की तरफ आता है और जो मोल्टन मेटल और जो स्लैग होते हैं उसको बड़ी आसानी के साथ सेपरेट किया जा सकता है। तो उसके बाद अब बात करते हैं जो हमारी जो नेक्स्ट पोजीशन है, जो हम बात करेंगे वर्टिकल पोजीशन की। अब वर्टिकल पोजीशन में अगर आप देखें यहाँ पर जो दो वर्क पीस हैं या दो प्लेट जिसे हमें वेल्ड करना है उसको हम वर्टिकल प्लेन में रखते हैं। अगर आप देखें ये दोनों वर्टिकल प्लेन में है और जो WELDING का जो एक्सिस है वो भी हमारा वर्टिकल प्लेन में होगा। और WELDING को हम कर सकते हैं टॉप से बॉटम की तरफ भी कर सकते हैं, बॉटम से टॉप की तरफ भी बॉटम से टॉप की तरफ भी कर सकते हैं या टॉप से बॉटम की तरफ भी WELDING को किया जा सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें ये जो WELDING होती है जब हम वर्टिकल पोजीशन में वेल्ड करते हैं तो इसमें जो मोल्टन पूल मेटल होता है या जो मोल्टन स्लैग होता है वो अपने वेट के कारण नीचे गिरते हैं और उसको बड़ी आसानी के साथ सेपरेट किया जा सकता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से जब WELDING की जाती है तो WELDING जो ग्रूव होता है जिसमें वेल्ड करना है बिल्कुल सामने होता है, बिल्कुल फ्रंट में होता है WELDING ऑपरेटर के। और वेल्ड वर्टिकल पोजीशन को हम 3G से इंडिकेट करते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है हमारा ओवरहेड पोजीशन। ओवरहेड पोजीशन की अगर बात करें, इसमें अगर आप ध्यान से देखें इस पोजीशन में जो वर्क पीस होते हैं जिसे हमें वेल्ड करना होता है वो WELDING ऑपरेटर का जो सिर है उन फ्लैट पीसीस से नीचे होता है। आप यहाँ पर देखें जब WELDING की जाती है यहाँ ओवरहेड WELDING करनी है और जो WELDING ऑपरेटर का जो हेड या सिर है वो इन वर्क वर्क पीसेस से नीचे की तरफ होता है। और यहाँ पर अगर आप देखें, ये जो ओवरहेड WELDING इस पर की गई है और इसमें जो मोल्टन मेटल होता है WELDING के दौरान वो ग्रेविटी के कारण नीचे गिरता है और जो शेप और साइज़ होती है मोल्टन पूल की, उसको बड़ी मतलब उसको नियंत्रित करना, कंट्रोल करना कह सकते हैं कि बड़ा मुश्किल होता है। और ये कह सकते हैं कि जो ओवरहेड पोजीशन में जब भी WELDING की जाती है, ये सबसे मुश्किल WELDING इसको कहा गया है। और इसमें जो एक्सिस ऑफ वेल्ड है वो इसमें हॉरिजॉन्टल रहता है, एक्सिस ऑफ वेल्ड हॉरिजॉन्टल रहता है। तो हमने अभी जो डिस्कस किया, चार पोजीशन आपके साथ डिस्कस की हैं, तो इसमें चार पोजीशन में तीन पोजीशन ऐसी हैं जिसमें जो एक्सिस ऑफ वेल्ड है वो हॉरिजॉन्टल है। फ्लैट पोजीशन में भी हॉरिजॉन्टल हमारा एक्सिस ऑफ वेल्ड है, हॉरिजॉन्टल पोजीशन में भी एक्सिस ऑफ वेल्ड हॉरिजॉन्टल है, और जो ओवरहेड पोजीशन है इसमें भी जो एक्सिस ऑफ वेल्ड है वो हमारा हॉरिजॉन्टल है। सिर्फ वर्टिकल पोजीशन है जिसमें हमारा जो एक्सिस ऑफ वेल्ड है वो वर्टिकल प्लेन में होता है। उसके बाद अगर हम बात करें, जब WELDING की जाती है ओवरहेड पोजीशन में, इसकी जो एफिशिएंसी है वो दूसरी WELDING पोजीशन के मुकाबले कम होती है। तो ये कुछ पोजीशंस जो हमने आपके साथ डिस्कस की। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपके साथ डिस्कस किया कि WELDING करते समय जो चार मेन पोजीशन होती हैं, 1G flat position, 2G horizontal position, 3G vertical position और 4G ओवरहेड पोजीशन, कि कैसे वर्क पीसेस को रखा जाता है, जो WELDING ऑपरेटर है WELDING करते समय उसका हेड कहाँ पर होता है। तो ये आज हमने आपके साथ डिस्कस किया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। और जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।